आज मैं एक ऐसी अभिनेत्री की बात करने जा रहा हूँ जो अपने सफ़र के दौरान उन्होंने सौ से अधिक हिंदी फ़िल्मों में काम किया है। मगर यह जानकर आपको आश्चर्य भी होगा, इतिहास की पहली भोजपुरी फ़िल्म गंगा मैया तोहे पियरी चढ़ैबो उन्नीस में अभिनय किया था। इनका नाम kumkum था। kumkum का जन्म बिहार के शेखपुरा में 22 अप्रैल 1934 को हुआ था। उन्नीस सौ चौवन में गुरुदत्त के निर्देशन में बनी फ़िल्म आर पार में अभिनय करती हुई नज़र आई थी। इस फ़िल्म का मशहूर गाना कभी यार कभी पार लगा तीरे नज़र kumkum पर ही फिल्माया गया था। इसके बाद kumkum कई फ़िल्मों में अभिनय करती नज़र आई। kumkum ने लगभग सौ से भी ज़्यादा हिंदी फ़िल्मों में अभिनय किया। उनकी प्रमुख फ़िल्मों में कुंदन, सीआईडी, नया दौर, मदर इंडिया, कोहिनूर, उजाला, श्रीमान फंटूस, सपेरा, एक लुटेरा शामिल है। साल उन्नीस में भोजपुरी फ़िल्म गंगा मैया तोहे पियरी चढ़ैबो में मुख्य भूमिका में अभिनय करते हुए नज़र आई थी। यह फ़िल्म काफ़ी सुपर डुपर हिट रही थी। गंगा मैया तोहे पियरी चढ़ैबो विधवा पुनर्विवाह पर आधारित था। यह फ़िल्म उन्नीस में प्रदर्शित की गई थी, जिसका निर्देशन कुंदन कुमार ने किया था। kumkum, असीम कुमार और नाजिर हुसैन ने मुख्य किरदार निभाया था। इसमें चित्रगुप्त ने संगीत दिया था और लता मंगेशकर, मोहम्मद रफ़ी ने इसके लिए गाना गाया था। गीतकार शैलेंद्र ने अपने गीतों से इसे सजाया था। नाजिर हुसैन ने भोजपुरी में एक अच्छी पटकथा तैयार की थी और पटकथा इतनी दमदार बनी कि हिंदी में भी फ़िल्म बनाने के लोग पेशकश करने लगे। नाजिर हुसैन की मुलाकात भारत के राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद फ़िल्म बनाने की बात की थी। राष्ट्रपति ने भी इस बात की सराहना की और कहा कि भोजपुरी फ़िल्म बनाइए। एक दिन उनकी मुलाकात आरा के व्यवसायी विश्वनाथ प्रसाद शाहाबाद से हो गई, जिनके पास अपना स्टूडियो और सिनेमा हॉल था। फ़िल्म का मुहूर्त शॉट पटना के शहीद स्मारक में हुआ। फ़िल्म में जाकर ही फिल्मा गए। पटना के गोलघर और आरा के रेलवे स्टेशन में भी दृश्य फिल्माए गए। भोजपुरी फ़िल्म यह पहली फ़िल्म थी। गंगा मैया तोहे पियरी चढ़ैबो यह फ़िल्म बनकर तैयार हो गई थी। अच्छे परिणाम भी निकलने लगी थी, बल्कि भोजपुरी के में ज़बरदस्त पहचान जो जो कलाकार थे उनकी बनी। वर्ष उन्नीस सौ बासठ के फरवरी महीने में सबसे पहले वाराणसी के प्रकाश टाकीज में प्रदर्शित हुआ था।
फिर जब पटना के बीणा टाकीज में 22 फरवरी उन्नीस को प्रदर्शित हुई तो सड़कों पर बैलगाड़ियों की लंबी कतारें लग गई थी। टिकट नहीं मिलने पर लोग पटना में रात बिताकर दूसरे दिन फ़िल्म देखकर गाँव लौटते थे। सब परिवार देखना यह फ़िल्म को एक उत्सव के रूप में लोग देखते, देखते थे। इस फ़िल्म का संगीत और गीत हर गली मोहल्ले और गाँव के चौराहे पर घूमने लगा था। इस यह फ़िल्म कोलकाता में भी सिल्वर जुबली मनाई थी। और आज यह फ़िल्म अपने आप में बेमिसाल है। फ़िल्म में स्थापित कलाकार जितने हुए सभी लोग मुंबई में एक मुकाम बनाए।